बागवान भाइयों, जून के महीने में जो मेनली मैं अपने ऑर्चर्ड में काम करता हूँ, वो मेरा रहता है पहला जो काम है। ऑर्चर्ड फ्लोर में जितनी भी घास लगी है, उसे मैं पूरी तरह से काट के रिमूव करके उसकी मैं मल्चिंग कर लेता हूँ। और जो मेरा दूसरा काम रहता है, वो रहता है कि जो मैंने ग्राफ्टिंग इस साल की है, ग्राफ्टिंग जो टेप होता है उसे रिमूव करके और फिर जो ग्राफ्टिंग का घाव है उसमें प्रॉपर पेस्टिंग कर लेता हूँ। और जो तीसरा मेरा काम है वो रहता है डी शूटिंग का। डी शूटिंग मैं उन प्लांट्स में करता हूँ जो मैंने इस साल प्लांटेशन की है। डी शूटिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली उन प्लांट्स में करना चाहिए जिसमें जो शूट्स है वो काफ़ी ज़्यादा अपवर्ड, जिसकी ज़्यादा ग्रोथ हो रही हो। तो एक एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। इस साल मैंने एम एम एक सौ ग्यारह की प्लांटेशन की और सेम ईयर ही उसमें ग्राफ्टिंग की। तो उसमें जैसे हम ग्राफ्टिंग करते हैं, दो या तीन आँखें हम रखते हैं, मेनली दो या तीन ही आँखें सारे रखते होंगे। तो जितने भी वो शूट है वो ऊपर की तरफ सारे ग्रोथ लेते हैं, जिस वजह से क्या होता है कि जो आपका लीडर है वो उतना स्ट्रांगली ग्रो नहीं हो पाता, थोड़ा वीक रहता है, जिस वजह से जो आपका कमिंग फ्यूचर में जो प्लांट की कैनोपी बनी है वो कहीं ना कहीं प्रॉपर कैनोपी नहीं बन पाती। तो जो उस लीडर से नीचे के जो शूट्स होंगे, जो अपवर्ड ग्रोथ ले रहे होंगे, जब आप उसको पूरी तरह से रिमूव कर दोगे तो उसको हम बोलते हैं डी शूटिंग। आगे मैं आपको करके भी बताऊंगा। तो डी शूटिंग का मेन पर्पज़ ये है कि जो लीडर का कंपटीशन है उसको पूरी तरह से ख़त्म करना है, ताकि जो आपका लीडर है वो काफ़ी स्ट्रांगली ग्रोथ ले और काफ़ी स्ट्रांग हो। बागवान भाइयों, आप ये देख सकते हो यहाँ पे, ये मैंने एम एम एक सौ ग्यारह रूट स्टॉक की प्लांटेशन यहाँ पे की थी इस साल, और सेम ईयर ही मैंने इसमें ग्राफ्टिंग की थी, आप ये देख सकते हो। तो फिर इसमें क्या हुआ, जो ये तीनों आंखें थी निचली, इसमें सब में ऊपर की तरफ इस तरह से ग्रोथ हो रही थी, आप ये देख सकते हो। तो ये पूरा कंपटीशन लीडर को दे रही थी, लीडर के इक्विवेलेंट ये वाली ब्रांच ऊपर जा चुकी थी और जा रही थी धीरे धीरे। तो लीडर इसकी वजह से कहीं ना कहीं वीक रहना था, इन कमिंग फ्यूचर उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होना था। तो मैंने जो ये साइड के जितनी भी आंखें थी जो अब शूट में कन्वर्ट हो गई है, आप देखिए एक शूट यहाँ पे भी था ये छोटा सा, तो ये मैंने टाइमली रिमूव यहाँ पे किया ताकि ये जो मेरा लीडर है ये प्रॉपरली ग्रो हो और इन कमिंग फ्यूचर ये पूरा स्ट्रॉन्ग रहे। तो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट होता है डी शूटिंग का। तो ये सेम ईयर की ग्राफ्टिंग में आप देखिए कि इस तरह की ग्रोथ हुई है। तो मैं आपको और यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप ये देखिए, ये किसी जानवर ने ऊपर से यहाँ पे खा लिए है। तो आप ये देख सकते हो, अगर ये देखें तो दोनों ब्रांचेज ये जो शूट्स है तो सेम उसमें ग्रोथ है, चाहे लीडर की बात कर लीजिए, चाहे ये दूसरे शूट की बात कर लीजिए। अगर मैं इसको टाइमली यहाँ पे रिमूव नहीं करता हूँ तो कहीं ना कहीं इसको लीडर को कंपटीशन मिलना था इसका, जिस वजह से कि जो लीडर है वो वीक रहना था। तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट होता है De-Shooting का। तो साथियों, आप यहाँ पे ये देखिए कि जो ग्राफ्टिंग मैंने की थी, इसमें कितने सारे शूट्स आ चुके हैं। ये भी सारे लीडर को कंपटीशन यहाँ पे दे रहे हैं। तो टाइमली से अगर रिमूव कर लिया जाए तो लीडर के लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। ये पता नहीं किसी जानवर ने ऊपर से खा ली है जितने भी लीडर थे। तो आप देखिए सेम ईयर में इतनी ग्रोथ है और ईयर के लास्ट में जिस तरह की भी इसमें ग्रोथ होगी, वो मैं आपको वीडियो के माध्यम से इसमें शेयर करूँगा। अब जो ये यहाँ पे आप प्लांट देख पा रहे हो, इसमें हम जो De-Shooting करेंगे वो करेंगे यहाँ पे। ये हमारा लीडर है और जो ये है, ये वाला शूट, आप देखिए कि लीडर से भी काफ़ी ऊपर ये जा चुका है। तो लीडर का कंपटीशन यहाँ पे ख़त्म, और जिस वजह से अब क्या होगा, जो ये लीडर बन रहा है ये स्ट्रांगली ग्रो हो जाएगा। तो हमें इस तरह से ये लीडर का कंपटीशन ख़त्म करके अपने लीडर को Strong बनाना है। और जो ये निचली ब्रांचें है, ये हमने इस तरह से बेंड करनी है, इस तरह से ये है। अगर हम इसको यहाँ से रिमूव नहीं करते, De-Shooting नहीं करते, तो क्या होना था, अगर हम इसे बेंड भी करते हैं तो यहाँ पे एक क्रॉच एंगल टाइप बन जाना था। तो जो होता है वो थोड़ा वी शेप टाइप का इस तरह का बनना था, जिस वजह से क्या होना था, जब इन कमिंग फ्यूचर ये ब्रांच बड़ी होनी थी, तो जब इसमें फ्रूटिंग होती है तो कई बार जो ये चीज़ होती है जहाँ से ये ब्रांच जुड़ी है, ज़्यादा लोड होने की वजह से यहाँ से ये ब्रेक हो जाती है। तो इसलिए बेटर यही है कि आप इसे रिमूव कर लीजिए। बागवान भाइयों, अब आप ये देखिए जो ये प्लांट है, ये सीडलिंग का प्लांट है, चार एक साल का प्लांट ये है। तो इसमें अब बात करते हैं Pinching से रिगार्डिंग कि Pinching किस तरह से होती है। जो ये ब्रांच है इसमें देखिए आप इस तरह के ये शूट्स निकल रहे हैं। तो इसमें हमने क्या करना है कि ये ज़्यादा सेकेंडरी ब्रांचेस तो हमने जी देखिए बनानी नहीं है, तो इसको टाइम टू टाइम इस तरह से ये पिंच करते रहना है ताकि ये यहाँ पे ही स्टॉप हो जाए और यहाँ पे ही स्पर फॉर्मेशन हो जाए। हालांकि ये जो Pinching है थोड़ी लेट करनी चाहिए, आप समर प्रूनिंग भी कर सकते हो, थोड़ी लेट करनी चाहिए। अकॉर्डिंग टू एलिवेशन आपको ध्यान रखना चाहिए समर प्रूनिंग का कि आपको कब करनी है। तो इस तरह से भी आप ये रिमूव कर सकते हो। तो ये एक तरह की आप मान के चलिए ये Pinching कहलाती है, शूट को इस तरह से आगे पिंच करके रिमूव करना। जैसे ये देखिए, यहाँ से आगे ग्रोथ में ले रहा, जा रही है ये शूट तो आपने जो इसकी टिप है वो इस तरह से करनी है पिंच, ताकि थोड़ा फ्लो पीछे को जाए सैप का, रिवर्स फ्लो, और जो पीछे है वो हर फॉर्मेशन कहीं ना कहीं इससे थोड़ी होगी ही। जैसे यहाँ पे ये है तो इसको अगर और पिंच हम करेंगे तो इस तरह से ये पीछे को थोड़ा स्प्राउटिंग इसमें कुछ हद तक हो जाएगी।